हेलो गाइस, तो कैसे हो आप? आई होप सबके सब बढ़िया होगी। और आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि आप अपने किसी भी iPhone के अंदर जो videos हैं ना उनको कैसे डाउनलोड कर सकते हो। तो videos डाउनलोड करना वैसे इलीगल नहीं है, आप iPhone में चाहो तो videos डाउनलोड कर सकते हो, बट ऐसा कोई ऑफिशियल मेथड नहीं है कि आप iPhone में videos को इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि iPhone में सिक्योरिटी के पर्पज़ से आपको है ना एक्सटर्नली videos डाउनलोड करने का ऑप्शन नहीं मिलता और इसी तरीके से आप शेयर भी नहीं कर सकते videos को। तो videos को शेयर करने के लिए भी मैंने वीडियो बना रखी है, वो आपको कार्ड में मिल जाएगी, आप वो checkout कर सकते हो। और फिर भी आप डायरेक्टली अगर आपके iPhone के अंदर videos को डाउनलोड करना चाहते हो तो ये वाली ट्रिक यूज़ करना। सो, आपको videos डाउनलोड करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, आपको कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउजर यूज़ करने वाला हूँ, आप चाहो तो सफारी का यूज़ कर सकते हो या फिर दूसरे जो ब्राउजिंग ऐप है उनका यूज़ कर सकते हो। और जो वेबसाइट्स है ना वो मैं आपको शो नहीं करूँगा, मैं आपको डायरेक्टली ऑप्शन दिखाऊंगा कैसे आप डाउनलोड करके उनको सेव कर सकते हो और प्ले भी कर सकते हो। क्योंकि जो वेबसाइट्स वगैरह अगर शो कर देते हैं तो यूट्यूब मतलब कि स्ट्राइक मार देता है। मेरी रिसेंट वाली काफ़ी videos पे स्ट्राइक आ चुकी है इस चक्कर में। तो यहाँ पर मैं आपको वेबसाइट शो नहीं करूँगा, मैं डायरेक्टली क्रोम पे जाके एक मतलब कि कोई भी वीडियो है उसको डाउनलोड कर लेता हूँ। सो जस्ट लाइक मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, मैंने वेबसाइट को हाइड कर दिया है और यहाँ पर डाउनलोड हेयर का ऑप्शन मिलता है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ ना तो यहाँ पर आपको नीचे एक डाउनलोड का पॉपअप देखने को मिल जाता है और डाउनलोड की आप साइड में देख सकते हो, साइज भी देखने को मिलती है आपको 312 एमबी के आसपास की। अगर मैं इसको डाउनलोड पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारी डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुकी है और जो साइज है वो आपको शो कर रहा है। तो जैसे एक बार ये कंप्लीट डाउनलोड हो जाती है उसके बाद मैं बात करता हूँ कि आप इसको ओपन करके कैसे प्ले कर सकते हो। सो यहाँ पर जो हमारी वीडियो थी ना वो डाउनलोड हो चुकी है और यहाँ पर अब आपको डायरेक्टली ओपन इन का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको ओपन इन पे क्लिक करना है और ओपन इन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेव टू फाइल्स का ऑप्शन मिलेगा, सेव टू फाइल्स पे क्लिक कर देना। देन उसके बाद यहाँ पर ऊपर आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, इसको सेव कर देना। तो जो आपकी वीडियो है ना वो आपकी मतलब कि जो फाइल्स वाला ऐप है उसके अंदर सेव हो जाएगी। सो जैसे आपने फाइल्स में वीडियो को सेव कर ली, देन उसके बाद क्या करना है, आपको फाइल्स वाले सेक्शन में आना है और यहाँ पर आपको जो आपकी वीडियो है ना वो देखने को मिल जाएगी। आपको उसके ऊपर टैप करना है और टैप करने के बाद डायरेक्टली ये वीएलसी ओपन करेगा। अगर आपके में वीएलसी ऐप डाउनलोडेड नहीं है तो वीडियो प्ले नहीं होगी, तो वीएलसी को आप ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लेना और उसके बाद यहाँ पर आप डन पे क्लिक करना और आपकी जो वीडियो है वो चल जाएगी। अभी चली क्यों नहीं है, हमें दोबारा चलाना पड़ेगा क्योंकि हमने ऐप सेटअप नहीं किया था। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ, आपके बार देख सकते हो यहाँ पर आपको वीडियो का आइकन आ चुका है क्योंकि हमारा जो वीएलसी प्लेयर है वो सेटअप हो चुका है। अब आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको शेयर वाले ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आपको वीएलसी पे सर्च करना है। तो वीएलसी पे क्लिक करोगे तो वीएलसी पे आपको क्लिक करते ही आप देख सकते हो आपकी जो वीडियो आपने डाउनलोड की थी वो यहाँ पर चल चुकी है। और ये ज़रूरी नहीं आप कोई भी वीडियो किसी भी तरीके की आप वीडियो को यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो और ईजिली चला सकते हो। तो ये था वो सिंपल सा मेथड जिसकी हेल्प से आप अपने iPhone में वीडियो को डाउनलोड करके प्ले कर सकते हो। और या फिर अगर आपको एंड्रॉयड से वीडियो शेयर करनी है तो उसके लिए भी मैंने वीडियो कार्ड में दे रखी है, आप उसको checkout कर सकते हो। तो ये थी एक सिंपल सी शॉर्ट वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि ऐसी और इंटरेस्टिंग videos इन फ्यूचर में आपके लिए लेके आता रहूँ।